कथा वाचक अनर्थ जो महराजी खिलाब मुकदमा दर्ज हुआ है उन्होंने एक तिपड़ी बयान दिया था अध्रोपती ची अरड और सीता जी के अरड हुआ था उस पर उन्हें कहा था कि संदर्था ही जो है कारड है कैसे देख रहे हैं आप एक इस समय सोशल मीडिया को य जास हैं उन्हें बड़ी मर्यादा के शाइध अपनी बात बात को कहना चाहिए पार्तिव पूजन वह दिब महत्व है 12 जो तिलिंगों में से साथ जोड़ते लिंगों कि उत्वत्ति पार्तिव पूजन से है वही पार्तिव पूजन और इसके लोग श्वयम करकरके एक सु निशुल्क रहेगा और विद्यार्थियों को निशुल्क रहेगा ये योजना आश्रम की अन्नपूर्णा अरशोई की रूप इस वक्त हमाई साथ महजूद है रवी संकर जी महराजी सर उमार है सावन की महा में और बाबा का जो है बिसेश महत होता है इस महा का क्या कहेंगे बहुत दीबिस्तिति है और इस समय हम शाह गंज जिसका शिव महापुराण से शिव गंज नाम पड़ा है इस समय शवालाग पार्थिव पूजन और शिव महा पूराण की कता हो रही है और बहगवान की दिब कृपा है यही बहा वह है कि जन जन में श्री भक्ती कशंचार हो यही उद्देश है। पंच्वटी सृता रामाश्रम की आठ रसूई विविन इस्थानों पर चल रहे हैं। जिसमें गोंड़ा, बैराईज, लखनव, बल्रामपूर, अयोध्या जी में। तो अयोद्या जी को लेकर के हम लोगों की बड़ी योजना है कि एक अनपूर्णा मोवाइल रत बड़ा रत वो कार्तिक मास में जिस समय परिक्रम होती है उस समय चालू किया जाए तो उसी में सारे बफ्तगणों के सहयोग से उस रत में दो बार भोजन की विवस्था रहेग और विद्यार्थियों को निशल कर रहेगा यह योजना आश्रम की अनपूर्णा अरशोई की रूप में है यह कब तब चलेगा यह क्या प्रतिदिन चलेगा बारों माशी प्रतिदिन रोज दो समय मध्यान और शाहिंकाली जाए यह यह द्या जी के दो मार्गों पर लिए दो इस्थान या तीन इस्थान जो भी चेनित होंगे वहां पर रहेगा और यहाँ वश्चता रहती कि वहां पर रहेगा अनपूर्णा अरथ जो विभिन जन्पदों में हैं लेकिन तीर्थ में हमारे अजुध्या जी में जहां लाखों लाक्ष्र धालु आ रहे हैं उनकी सेवा हो सके निराश्रतों की सेवा हो सके, यह लक्षा है. पपाप आपने अउद्धय की बात किया, तो अपने बaduraऊ कितना देका है उध्या में? बाधिव बदलाव है प्राकतिक बदलाव यह यह प्राकतिक संरचना है और इस में भी बदलाव हो रहा है yell आंगें स्य तद्धि विकस की प्रक्रिया चलती रहेगी अध्यात्मीन नगरी है धर्म नगरी है तो बदलाव तो हमने देखा कासी विस्तनागी तर्श पर यहां पर रूद्राब से खुवा भस्म की आरती हुई गुलाल आरती हुई तो क्या महत्तों है पार्थिव पूजन बहुत धिव महत्तों है बारा जोतल लिंगों में से साथ जोडते लिंगों की कुद्पत्ति पार्थिव पूजन से है वही पार्थिव पूजन और इससे लोग श्वयम करकर के एक सुखद अन्भूती प्राप्त कर रहे हैं जब कथा में बताते हैं तो वह तो थियोरी हो गई आप लेकिन प्रिटिकल कैसे होगा जब एकती श्वयम करेगा उसका क्यान बहु है वह जानेगा धार्मी पक्षे बड़ा दिब्य है भगवान के ये अश्ट मूर्तियों में से दिब्य मूर्ति का ये पूजन माना जाता है और जो सभी वक्तों को बहुत लावप्रदक है बाबाजी का आखरी सवाल कथा वाचक अन्रित जो महराजी खिलाब मुकद को बचाये रखनी चाहिए व्यासकर्थ होता है बहुत किसी भी चीज को बहुत शुंदर तरीके से प्रस्तुत करना और टिपडियों से बचना चाहिए मूल भावना हमारी शंश्कृति का प्रचार प्रशार हो ये मूल भावना है और इस समय ध्यान देजेगा इस समय सोश अनकारी नहीं है लेकिन जितने भी कथाव आचक हैं और व्यास हैं उन्हें बड़ी मर्यादा के साथ अपनी बात को कहना चाहिए बिल्कूर ये ध्यासत महराजी इंका कहना है कि सावन मा में बुलिनात के दर्वार में हाजी लगाने के बाद सभी मुनकामना पूरी होती है जौनपुर से विवेक कुमार